हेलो दोस्तों, Bpsc STUDIO में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो हमारा पार्टनर चैनल है पाठशाला, वहाँ पर भी इस चीज़ के वीडियो provide कराया जाएगा। 66 BPSC prelims expected cut off after official answer key, official answer key जारी हो चुकी है दोस्तों। और बता दिया जाए कि आपके जो इसके जो ऑब्जेक्शन की जो डेट है वो ऑब्जेक्शन कब तक आप डाल सकते हैं, तो 5 फरवरी की डेट है। आप नोटिफिकेशन देख सकते हैं वेबसाइट पर जाकर। तो 5 फरवरी से पहले जो जिन जिन क्वेश्चन में आपको ऑब्जेक्शंस हैं वो आप उसको विथ वैलिड प्रूफ के लगाकर आप वहाँ भेज सकते हैं। 5 फरवरी लास्ट डेट है, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो जैसे हमने पहले भी बताया हुआ है कि नंबर ऑफ वैकेंसी कितनी थी, 733 थी। अटेंडेंस 4.5 लाख के अराउंड, मतलब 60% लोग आए हुए थे और 40% के अराउंड में लोग एबसेंट थे, जितने टोटल फॉर्म गिरे हुए थे। लेवल ऑफ क्वेश्चन जो रहा है वो मॉडरेट रहा है। अब बात कर लेते हैं क्वेश्चंस के cut off, expected cut off कितनी हो सकती है इस बार के 66वें बीपीएससी प्रीलिम्स। तो आपने जैसा भी देखा होगा, लोगों के कमेंट्स पढ़े होंगे, बहुत लोगों के आपने भी देखे होंगे, लेकिन मेरे अनुसार जो कट ऑफ है वो एक ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ ही है कि इतनी जा सकती है। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि 100 से ऊपर जाने के चांसेस बनते हैं, लेकिन मेरे अनुसार ये लगता है कि नहीं, चांसेस उतने नहीं होंगे, क्योंकि अगर हज़ार सौ से ऊपर जाने वाले स्टूडेंट की संख्या होंगी भी तो ज़्यादा नहीं होंगी, और होंगी भी तो मतलब डेढ़ दो हज़ार के अराउंड में होगी। और आपको पता है कि 733 सीट है, तो अराउंड 12 से 13 गुना स्टूडेंट को बुलाया जाएगा, ठीक है। अराउंड मतलब आपको देख सकते हैं तो इसमें 9 से 10 हज़ार लोग इसमें जाएंगे, तो 2-3 हज़ार ही उधर 100 से ऊपर वाले होंगे, ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। लेकिन बाकी जो इधर होंगे, इधर यहाँ डिसाइडिंग होगा मेरे अनुसार। तो देख सकते हैं दोस्तों, यूआर की जो कट ऑफ जा सकती है, जैसा कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, यहाँ 96 से 99, मतलब 97 99 के अराउंड में कट ऑफ इसके चांसेस बनते हैं इस बार। लेकिन हाँ, लेकिन जैसा मतलब पहला गया हुआ है, जितना भी पेपर आपने देखा हुआ है sixty fifth, sixty four, sixty third वाले, तो लगभग जो भी कट ऑफ रहा है 97 98 के अराउंड में ही घूमते रहा है। तो कट ऑफ इसी के अराउंड में ही होने के चांसेस हैं इस बार भी, ज़्यादा उछल पुथल नहीं होगी। मतलब हाँ, जो ज़्यादा से ज़्यादा होगी तो 100 के नीचे ही रहेगा, 100 से ऊपर चांसेस बहुत ही कम है, बहुत ही कम, मतलब 96 से 99 मेरे हिसाब से है। आप अपने हिसाब से कट ऑफ बता सकते हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, क्योंकि यहाँ से भी आपको आइडिया लग जाएगा। बहुत ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें कि कितने कट ऑफ जा सकते हैं आपके अनुसार। मैंने बहुत सारे वीडियोस को और यूट्यूब चैनल्स पे और बहुत सारे जो उन्होंने ये सब कंडक्ट कराए हुए हैं कि कितने कट, कितने मार्क्स किसके आ रहे हैं, उसके एनालिसिस के बेस पर मैंने ये बताया आपको। फीमेल की कट ऑफ जो जा सकती है 89 से 92 के अराउंड में जा सकती है, ठीक है। वेरिएशन जो होगा यहीं के अराउंड में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। फिर बात करते हैं कैटेगरी बीसी की, उसमें तो 91 से 93 के अराउंड में कट ऑफ जा सकता है।
इससे अगर ऊपर है तो आपको तैयारी कर लेनी चाहिए, स्टार्ट करनी चाहिए। इतने के अराउंड में भी है तो आपको तैयारी करनी चाहिए, थोड़े बहुत आप आगे पीछे भी है ना तो भी करनी चाहिए, क्योंकि सिक्सटी सेवेंथ का आपका पेपर सामने ही है, इसके बाद आपको समय नहीं मिलने वाला है वहाँ पर भी। तो मेंस की अगर जो भी तैयारी करना चाह रहे हैं ना तो उनके थोड़े जितने भी हैं ना पाँच दस नंबर से भी अगर आप आगे पीछे हो रहे हैं ना तो मेरे हिसाब से आपके लिए एज अ आप, क्योंकि आप तो अगला एग्ज़ाम भी तो देंगे ही ना, तो पाँच से दस नंबर का भी आपके अंदर अंतर हो रहा है आपके कट ऑफ के रेंज से, तो मेरे हिसाब से आपको अभी वाला मेंस स्टार्ट कर देना चाहिए। आपको बिल्कुल सिक्सटी सेवेंथ वाले में फ़ायदा होगा ये, ठीक है। तो इसी को रिगार्डिंग मैंने भी एक टेस्ट सीरीज स्टार्ट की हुई है, वो होगी सिर्फ और सिर्फ 500 में, जो आपको तीन टेस्ट GS-1 के, तीन टेस्ट GS-2 के और एक हिंदी का टेस्ट provide कराया जाएगा, जिसमें आपको बहुत अच्छे से आपको आइडिया मिल जाएगा क्वेश्चन कैसे आते हैं, अच्छा से रिव्यू किया जाएगा और आपको उसके कौन कौन से क्वेश्चन जिस क्वेश्चन में मतलब होगा अच्छा best answer वगैरह provide वगैरह कराया जाएगा। ये देख सकते हैं दोस्तों। ई डब्ल्यू ई बी सी में आप बात कर लेते हैं दोस्तों। ई बी सी में कट ऑफ जाने के चांसेस हैं नाइन्टी टू से नाइन्टी से नाइन्टी टू के अराउंड में। हमने बी सी के फीमेल वाले कैटेगरी में बताया नहीं था यहाँ पर, तो देख सकते हैं 86 से 88 के अराउंड में कट ऑफ जाने के चांसेस हैं इस बार, ठीक है। ई बी सी की बात अभी फिर से कर लेते हैं, तो 90 से 92 के अराउंड में जा सकता है, 84 से 86 जा सकता है कहाँ पे आपके फीमेल के ई बी सी में। इससे ज़्यादा चांसेस मेरे हिसाब से नहीं बनता है, ठीक है। देख सकते हैं बाकी वहाँ कुछ भी हो सकता है, ये एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ ही है। आप अपने हिसाब से ज़रूर बताएंगे कमेंट में कि आपके marks कितने आ रहे हैं अभी के अनुसार और कितने आपके अनुसार बन सकते हैं, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे आप। और एससी का कट ऑफ इस बार जा सकता है यही जो पिछले बार के अराउंड में ही, जैसे पिछले 89 गया था तो यहाँ पे भी 89 90 के अराउंड में ये आपको कट ऑफ देखने को मिल सकता है। और फिर यहाँ बात करते हैं एससी में फ़ीमेल की जो हो सकती है 78 टू 80 के अराउंड में कट ऑफ जा सकता है। एसटी में भी बात करते हैं तो 89 88 से 90, वहाँ 91 भी जा सकता है। 88 से 91 के अराउंड में चांसेस बनेंगे यहाँ पे। 71 से 79 से 81 जो आपको कट ऑफ जा सकता है फी, फीमेल में एसटी के, ठीक है। ईडब्ल्यूएस की भी बहुत है यहाँ कट ऑफ जो जो जाएगी लगभग 89 से 92 के अराउंड में जाने के चांसेस हैं, ठीक है। फिर बात कर लेते हैं फीमेल में ई ई डब्ल्यू एस के जाने के चांसेस हैं 85 से 87 के अराउंड में। और फ्रीडम फाइटर की बात कर लेते हैं तो 87 से 88 के अराउंड में आपके कट ऑफ हो सकते हैं। फिर बात करते हैं बी सी एल कैटेगरी में, तो यहाँ पे जा सकता है 86 से 87 के अराउंड में। यहाँ पे इनका नहीं, सिर्फ यहीं यहाँ पे ही निकलता है, इस, इनसे जिनका भी ज़्यादा है तो उनके चांसेस बनते हैं। तो जो कट ऑफ होगा एक बार आप फिर से देख सकते हैं, मैं फिर से एक बार छोटा करके दिखा देता हूँ इसको। मेल कैटेगरी में वहाँ से देख सकते हैं, इससे ज़्यादा मेरे हिसाब से चांसेस नहीं बनते हैं। आप एक बार फिर से राउंड देख सकते हैं इस चीज़ को। अगर आपको लगता है ज़्यादा है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताएं आपके हिसाब से कितने कट ऑफ जा सकते हैं। और मैंने जैसे आपको पहले भी बताया, आप कहीं पे भी है ना टेस्ट सीरीज़ वगैरह आप कहीं पे या कुछ कोर्सेज़ वगैरह आप ज्वाइन कर सकते हैं। सॉरी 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 टेस्ट सीरीज़ कहीं भी आप ना ज्वाइन कर लें, सही रहेगा। और अगर आपने कोर्स स्टार्ट किया हुआ है मेंस का तो अभी से स्टार्ट कर दें, आ, क्योंकि बहुत लेट हो जाएगा बा-, अगर बाद में अगर वेट करते हैं तो। तो क्योंकि अभी आपके पास समय नहीं है, डेट पहले से आ गई है और बीपीएससी सही में सतर्कता दिखा रही है अभी जिस तरह का हो रहा है। थोड़े बहुत जो है औरंगाबाद वाले सेंटर का जो एग्ज़ाम का डेट है वो भी दे दिया गया है चौदह फरवरी, तो इसके बाद भी डिले नहीं करेगी, वहाँ से तीन से चार दिन के अंदर में ही इसका भी दे दिया जाएगा। और उसके बाद ओवरऑल जो रिज़ल्ट होगा वो लगभग फैब के लास्ट नहीं तो मार्च के फर्स्ट वीक में दे दिया जाएगा। और वहाँ से आपको बीस पच्चीस दिन का जो समय दिया जाएगा फॉर्म भरने को से लेकर पहुँचाने तक का, मतलब उसको भी मार्च के लास्ट तक में ख़त्म कर लिया जाएगा। अप्रैल के फर्स्ट वीक नहीं तो पंद्रह तक में चांसेस हो जाएंगे कि आपका मेंस करा दिया जाए मेरे अनुसार। तो आपके पास समय नहीं रहेगा, तुरंत समय जो ये कैसे बीत जाएगा आपको पता नहीं चलेगा। तो कहीं पे भी हो आप टेस्ट सीरीज़ वगैरह का प्रोग्राम स्टार्ट कर लें आप, क्योंकि आपके लिए ये ज़रूरी रहेगा, क्योंकि सिक्सटी सेवेंथ भी आपका कंफर्म हो जाएगा। क्योंकि वहाँ पे भी आपको पता है कि अक्टूबर में एग्जामिनेशन है प्री का, एक मंथ आपको मिलेगा, रिजल्ट विजल्ट प्रोवाइड करा दिया जाएगा और जनवरी में उसकी डेट है मेंस की। वहाँ पे तो आपको समय ही नहीं मिलने वाला है थोड़ा भी, ठीक है। तो जिनके भी थोड़े चांसेस हैं यहाँ पे, अगर नहीं भी हो रहा है तो कृपया करके अभी का मेंस वाला ज़रूर से ज़रूर कहीं पे भी प्रोग्राम कर सकते हैं, कहीं पे भी आप कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज से भी आपको आइडिया मिल सकता है कि कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं। और जिनके बिल्कुल कट ऑफ से पार हो गए हैं तो आप कहीं पे भी ज्वाइन कर लें बहुत जल्द से जल्द और अच्छे से अपने मेंस की तैयारी में भिड़ जाएँ, बिल्कुल व्यर्थ नहीं करें समय अपना, ठीक है दोस्तों। अगर हमसे जुड़ना चाहते हैं telegram में आपको लिंक provide करा दी जाएगी। पहले तो telegram का स्पेशल एक न्यू बैच स्टार्ट किया जा रहा है, बैच क्या है, न्यू ग्रुप है, वहाँ पे भी अगर आप कोई भी स्टूडेंट जुड़ सकते हैं तो डेली आंसर की प्रोग्रामिंग है, आप वहाँ डेली आंसर लिखें तभी हाँ वहाँ पे डेली आंसर चेकिंग भी की जाएगी, ठीक है दोस्तों। ये फ्री रहेगा, एक एक क्वेश्चन आप डेली लिख के दे सकते हैं, ठीक है। तो उसके लिए भी आप telegram channel से जुड़ सकते हैं, बिल्कुल नया बनाया गया है, कम स्टूडेंट है, आप जल्द से जल्द ज्वाइन हो उसमें। और एक आपके लिए जो प्रोग्राम होगा वो फाइव हंड्रेड में ही आपको तीन GS-1 के, तीन GS-2 के और एक hindi का टेस्ट provide कराया जाएगा, ठीक है दोस्तों। ये बहुत ही मिनिमम अमाउंट में है आपके लिए। सिक्सटी सिक्स्थ, सिक्सटी सिक्स और सिक्सटी सेवेंथ अगर जो भी स्टूडेंट आपको पार्टिसिपेट करना चाहता है, मेरे हिसाब से आपको ये ज्वाइन कर लेना चाहिए। बाकी आप कहीं पे भी ज्वाइन हो जाए, ऐसा नहीं है कि कहीं भी, लेकिन जल्द से जल्द स्टार्ट कर दे कहीं पे भी, ठीक है दोस्तों। बाकी ऑल द वेरी बेस्ट. आपको धीरे धीरे जो जो मेन मेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो हैं उसके भी लेक्चर यहाँ वीडियो provide karaye jayenge, तो चैनल से कम से कम यहाँ पे भी जुड़ जाएं, सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। आपको उसका पीडीएफ उस telegram लिंक पे भी दे दिया जाएगा, telegram channel पे सारा चीज़ को उस पर डिस्कस जो होता है वो वीडियो लेक्चर में कर दिया जाएगा और उसके कैसे आंसर राइट करने हैं, कैसे क्या करना है, सारा चीज़ का आपको आइडिया मिलेगा। अगर आप नए हैं तो मेरे हिसाब से आपको ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लेना चाहिए, ठीक है दोस्तों। Thank you so much for watching. और कट ऑफ अपने अनुसार बताइए कितना जा सकता है, ठीक है दोस्तों। बाय।